नागपुर से अशोक सिंघल हमारे साथ हैं, पीलीभीत से इस समय मौसमी सिंह है, कुमार अभिषेक, नेहा बाथम, कुमार अभिषेक रामपुर से हैं, नेहा मुजफ्फरनगर में इस समय है, हिमांशु भी मुजफ्फरनगर से हमारे साथ जुड़े हैं और शरद कुमार हमारे साथ जयपुर से जुड़े हुए हैं। अशोक जी के पास हम कुछ देर में चलते हैं, चूंकि नितिन गडकरी वहां से उम्मीदवार भी हैं, उन्होंने पांच लाख पार का भी दावा वहां से किया है। कुछ देर में उनके साथ होंगे तो हम वहां पहुंचेंगे, लेकिन शुरुआत मौसमी आपसे, आप इस समय कहाँ हैं? जो एक हतोत्साहित रफ्तार से चल रही थी मतदान की प्रक्रिया, क्या कुछ जोर पकड़ा है उसने?
जी श्वेता, देखिए हम लोग पीलीभीत में हैं और लोकतंत्र की एक तस्वीर ये भी है। पीलीभीत में कई गांव में वोटों का मतदान का बहिष्कार हुआ है और एक बकसपुर गांव जहां हम अभी खड़े हुए हैं वहां पे भी यहां पे बहिष्कार हो रहा है। और उसका कारण ये है, ये पीछे जो आप दीवार देख रही हैं ये ऑफिसर्स कॉलोनी से बकसपुर गांव को जो, जो है अलग करती है और ये रास्ता जो है वो किसानों की आवाजाही का रास्ता था। अभी अभी हाल ही में कुछ ही मिनटों पहले ये कुछ थोड़ी दीवार यहाँ पे गिराई गई है और यहाँ पे जो गांव वाले हैं उनका ये कहना है कि बच्चे हो या बुजुर्ग हो या गांव वाले हो, ट्रैक्टर ट्रॉली यहाँ से गुजरते थे, लेकिन प्रशासन को ये नागवार गुजरा। हम शुरू से ये कहते आए थे कि ये दीवार गिरा दीजिए क्योंकि स्कूल जाने में दिक्कत होती है। आइए खुद गांव वालों से पूछ लेते हैं कि क्यों वोट का बहिष्कार आप लोग कर रहे हैं।
मैम, ये जो रास्ता बंद किया गया है इससे बहुत लोगों को दिक्कत हो रही है। बच्चे, लड़कियां जाती हैं स्कूल, वो रास्ते से जाती हैं, रात आठ बजे तक आती हैं वापस, उनको भी दिक्कत होती है। ये रास्ता बंद होने से बहुत सबको दिक्कत हो रही है वहाँ वालों को।
तो आप लोग ने पहले नहीं मांग की कि ये, ये दीवार हटाई जाए,
मैम मांग का ही।
हमारे रास्ता जो बंद करी प्रशासन ने, पुश्तैनी रास्ता है, पैतृक रास्ता है, अवैध रूप से इन लोगों ने बंद कर रखी। इससे हम गांव वालों को, पूरे क्षेत्रीय लोगों को, बच्चों को, बूढ़े को, सभी को लोगों को बहुत ही ज्यादा दिक्कत पड़ रही है।
तो वोट आज के ही दिन क्यों विरोध करना?
हम डीएम साहब के पास गए, डीएम साहब के पास गए, सारे प्रशासन के पास गए, किसी ने हमारी नहीं सुनी। हमारा अधिकार तो यही है, आज हमने अपनी मांग को उठाया है। जब तक हम जब तक हमारी समस्या का समाधान नहीं हो जाता है, जब तक हम वोट नहीं करेंगे।
यहाँ पे अलग अलग तरीके से कोशिश हो रही है प्रशासन द्वारा भी इन गांव वालों को मनाने की, पर उन्होंने कहा है कि हम अपने हाथ में कानून नहीं लेंगे। हथौड़े भी कुछ लोग लेके आए थे, लेकिन इन्होंने कहा है कि अगर ये दीवार प्रशासन ने खड़ी की है श्वेता, तो प्रशासन को ही गिरानी होगी।
हम्म। वाकई, और देखिए वोट डालना सब चाहते हैं और इसीलिए इतने दिनों से अगर ये वर्ग मांग कर रहा था, ये गांव वाले मांग कर रहे थे, तो नेताओं को भी सोचना होगा कि उनके लिए ही आप वोट मांगते हैं तो किस मुंह से। पर रामपुर की सीट हमेशा ही यहां पर अभिषेक बड़ा कड़ा मुकाबला दिखता है, बड़ा जोश में उत्साह में दिखते हैं। मुझे याद है मैं 2004, 2009, 2014 तीनों चुनाव वहां के देखे, लेकिन 24 में थोड़ा सा फीका लग रहा है क्या?
आ, बिल्कुल श्वेता, सुबह से मतदान काफी धीमा था, लेकिन अभी से कुछ देर पहले से इस मतदान ने रफ्तार पकड़ी है। हम इस वक्त डिग्री कॉलेज जो कि रामपुर का का डिग्री कॉलेज है, जहां पर आजम खान का वोट पड़ता रहा है, हम उस मतदान केंद्र के बाहर खड़े हैं और धीरे धीरे ये रफ्तार अब बढ़ रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन आ, रामपुर में इस बार बहुत ज्यादा एक जो चार्ज्ड माहौल हुआ करता था जब आजम खान चुनाव लड़ा करते थे, वो माहौल नहीं है। लोग निकल रहे हैं, लोग आकर वोटिंग कर रहे हैं। पिछले चुनाव में बहुत ज्यादा आरोप लगे थे प्रशासन पर कि प्रशासन ने रोका है, लोगों को वोट नहीं करने दिया और इस वजह से बीजेपी जीती है। लेकिन इस बार क्या है कि इस बार बड़े आराम से जो ये वोटिंग है, ये वोटिंग चल रहा है। बहुत का, का, शायद ही किसी जगह से इस तरह की कोई कंप्लेन आई हो। तो इस बार मुझे लगता है कि अभी कुछ देर और जब वक्त बढ़ेगा तो फिर वोटिंग की रफ्तार और भी तेज होगी। लेकिन यहाँ पूरी तरीके से आप इस वक्त जो चुनाव है इसलिए भी अहम हो जाता है क्योंकि बीजेपी की जीत में बड़ा अहम जो रोल था वो दलित वोटों का था। जो यादव वोट हैं, दलित वोट हैं, इसके अलावा सिख हैं, यहाँ पर उनकी बड़ी भूमिका थी। लेकिन इस बार इस कहा यह जा रहा है कि दलित अपना वोट इस बार मायावती की तरफ ज्यादा कर रहे हैं। ये एक फायदा कम से कम गठबंधन की तरफ दिखाई दे रहा है। उसी तरीके से मिलकपुर का इलाका है जहां सिखों का एक, की एक बड़ी आबादी है, वहां भी एक नाराजगी उनके भीतर भी है। और जो आजम खान का वोट रहा है, आजम खान बेशक इस वक्त जेल में हैं, उनके परिवार के लोग जेल में हैं, लेकिन वोट नहीं रुक रहा। और जो कैंडिडेट मोहिबुल्लाह नदवी आए हैं, मुझे लगता है कि आ, उनके लिए जो एक आजम खान के विरोध का भी वोट होता था वो भी इस वक्त पड़ता हुआ दिख रहा है। तो आजा तो रामपुर की जो स्थिति है इस वक्त बिल्कुल अलग है। हालांकि दूसरे जगहों से थोड़ा कम अभी भी मतदान है। अभी 11 बजे के वोटिंग का ट्रेंड या फिर उसका प्रतिशत नहीं आया है, लेकिन 9 बजे तक जो वोटिंग हुई थी वो तकरीबन दस टेन पॉइंट सिक्स सिक्स वोटिंग थी, जो कि और और जगहों के मतदान से लगभग एक फीसदी कम बताई जा रही थी। तो कुल मिलाकर के इस वक्त वोटिंग बहुत पीसफुल है, सामान्य है, लोग निकल करके आ रहे हैं, वोट कर रहे हैं।
जी, एक से दो प्रतिशत कम लगभग लग रहा है वहां पर। लेकिन मतलब रामपुर में दो पार्टियों के बीच टक्कर, क्या पार्टी के भीतर की लड़ाई रहती है? जया प्रदा आजम खान के बीच का संघर्ष वहां पर सबके सामने हर चुनाव का की यही सूरत होती थी। लेकिन नेहा, मुजफ्फरनगर में क्या थोड़ा सा पिक कर रहा है अब चुनाव?
देखिए, सुबह श्वेता जब हम आठ बजे मतदान केंद्रों पर पहुंचे थे तो लोग तो पहुंच रहे थे, लेकिन सबसे बड़ी बात जो वहां पर हमने महसूस की और देखी कि महिलाएं बहुत बढ़ चढ़कर इस बार वोटिंग में हिस्सा ले रही हैं, क्योंकि पुरुषों के बनस्पत महिलाओं की संख्या वहां पर तीन पोलिंग बूथ में हम पहुंचे सबसे ज्यादा दिखाई दी। एक बहुत अच्छी सिग्नल है, अच्छा साइन है आने वाले वक्त के लिए, क्योंकि छह चरण का चुनाव अभी और बाकी है और ऐसे में अगर महिलाएं बढ़ चढ़कर हिस्सा लेती हैं मतदान में तो ये एक सकारात्मक फैक्टर हो सकता है वोटिंग फीसदी में इजाफे के लिहाज से। अब दूसरा फैक्टर डिस्कस कर लेते हैं जो मुजफ्फरनगर में सबसे ज्यादा देखने को मिला, वो ये कि संजीव बालियान यहाँ पर दो बार से सांसद रह चुके हैं, तीसरी बार उन्हें टिकट थमाया गया है। क्या तीसरी बार भी वो थम्पिंग विक्ट्री से जीत सकेंगे? क्योंकि यहाँ पर जब मैंने अनिल कुमार जी से बात की, क्योंकि वो रालोद के नेता हैं और अब एनडीए में जाकर मिल गए हैं, और दूसरे नेता जो हमने बात की वो कपिल देव अग्रवाल जी थे, वो बीजेपी के नेता थे। दोनों नेता लगातार बराबर सिर्फ योगी जी और मोदी जी का नाम लेकर चुनाव में जीत की बात करते रहे। किसी ने भी यहाँ पर क्षेत्रीय मुद्दे नहीं गिनाए, यहाँ पर किसानों की बात नहीं कही, यहाँ पर ये नहीं कहा कि गन्ना आ, किसानों को न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी कि एमएसपी जिसकी वो मांग लंबे वक्त से करते आ रहे हैं। अगर मुजफ्फरनगर आप पहले आई हो तो आपको पता होगा कि यहाँ ये कितना बड़ा मुद्दा है, यहाँ पर कितनी ऐसी मिलें हैं जो इसी वजह से बंद हो चुकी हैं। यहाँ पर ये एक अहम चुनावी मुद्दा हर बार विधानसभा चुनाव में भी आता है और लोकसभा चुनाव में भी आता है। और ऐसे में ये कहना अतिशयोक्ति नहीं होगा कि यहाँ पर जो जाट फैक्टर है या फिर जो बहुत संख्या में करीब पौने छह लाख मुस्लिम मतदाता हैं, उनको अगर आप दरकिनार करके ये कह रहे हैं कि नहीं हम क्षेत्रीय राजनीति नहीं करते हैं, हम जो मुद्दे हैं उनकी राजनीति करते हैं, तो मुद्दे तो यहाँ पर किसान के हैं। और अगर ऐसे में दो अहम नेता जो यहाँ की राजनीति को बेहतर तरीके से समझते हैं, कैबिनेट मंत्री हैं, एक राज्य मंत्री हैं जो उनके पास स्वतंत्र प्रभार है, दोनों अगर वो मुद्दे नहीं गिना रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप एक चीज को कवर अप करके कह रहे हैं कि हाँ हमें जीत तो हासिल होगी ही, क्योंकि हमारे पास कई ऐसे नेशनल एजेंडे हैं जिन पर हम पैर रखकर या उनके सहारे ये लोकसभा का चुनाव यहाँ मुजफ्फरनगर में भी तीसरी बार संजीव बालियान के दम पर जीत सकेंगे।